Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे से होंगे और तैयारियाँ ज़ोरों शोरों से चल रही होंगी सबकी। अब तो पेपर ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है। और अब, अब मत सोचना कि पेपर आगे पोस्टपोन होगा, ठीक है। अब पोस्टपोन पेपर नहीं होगा, अब जिस तारीख को होना है उस तारीख को आपका पेपर है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा बच्चे बोल रहे थे कि सर चार कोड जो आए हैं नए उनको कवर कीजिए। तो कोड On Wages से शुरू करेंगे। कोड On Wages 2019 जो है आपका, उससे शुरू करेंगे। और एक बात स्टार्टिंग में ही मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि बहुत सी चीज़ें इसमें मैं छोड़ूँगा, क्योंकि हम सिर्फ उतना करेंगे जो हमारे EPFO के एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है, लॉयर बनने के लिए करने वाला नहीं करेंगे, ठीक है। तो बार-बार आप कमेंट सेक्शन में अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कोई इम्पोर्टेंट पॉइंट रह गया है तो ही उसको बताएं। बहुत ज़्यादा बारीकी में या बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की कोशिश ना करें, क्योंकि वो अपने लिए काम का नहीं है, उसको जानबूझ करके छोड़ा गया है, ठीक है। चलिए, तो पार्ट वन जो वीडियो है इसमें हम क्या-क्या कवर करेंगे। सबसे पहले तो कुछ डेफिनेशंस देखेंगे जो कोड के अंदर दी गई हैं, ठीक है। डेफिनेशंस हम आगे चलकर भी देखते रहेंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ अभी इस एरिया में हम डेफिनेशंस देखेंगे। स्टार्टिंग में कुछ डेफिनेशंस देखेंगे, उसके बाद जैसे जैसे टॉपिक प्रोसीड करेगा कोई डेफिनेशन हमारे लिए करने के लिए इंपॉर्टेंट होगी तो वो बीच-बीच में हम करते रहेंगे। उसके बाद हम देखेंगे minimum wages से रिलेटेड क्या provisions हैं कोड में, ठीक है। तो ये दो टॉपिक जो है हमारे आज के हमने डिस्कस करने हैं, तो शुरू करते हैं फटाफट से। सबसे पहले तो कुछ बेसिक सी बातें, ये जो कोड On Wages है इसको कोड On Wages 2019 कहा जाता है और सारे इंडिया में ये लागू होगा, ठीक है, होल ऑफ इंडिया। तो क्वेश्चन डायरेक्टली आपका एमसीक्यू हो सकता है कि भाई ये जो कोड On Wages है ये कहाँ पर लागू नहीं होगा, तो उसमें आपको कंफ्यूज करने की कोशिश कर सकता है कि भाई जे एंड के में लागू नहीं होगा या यूनियन टेरिटरीज में लागू नहीं होगा, ठीक है। तो पूरे इंडिया में लागू होगा, कोई एक्सेप्शन इसमें नहीं है, ओके। और कोड On Wages 2019 जो है मेनली ये आपके चार एक्ट्स जो हैं उनको मिला करके एक कोड, एक सिंगल कोड तैयार किया गया है। वो आपके चार एक्ट्स कौन से हैं? The payment of wages act 1936, the minimum wages act 1948, the payment of bonus act 1965 and the equal remuneration act 1976। ये चारों आपको याद होने चाहिए कि कौन से कौन से हैं, क्योंकि आपसे सीधा-सीधा सवाल पूछा जा सकता है कि जो ये कोड On Wages 2019 बना है ये कौन से चार एक्ट को मिला करके बना है। तो payment of wages act, minimum wages act, payment of bonus act and equal remuneration act, ये आपने याद कर लेने हैं, ठीक है जी।
चलिए अब बात करते हैं डेफिनेशंस की। सबसे पहले तो कंपनी को कैसे डिफाइन किया गया है कोड के अंदर, तो कंपनी के लिए इन्होंने सीधा सीधा बोल दिया कि कंपनी वो कंपनी है जो कंपनीज एक्ट के सेक्शन 2 के अंडर बताया गया है, कंपनीज एक्ट के क्लॉज नंबर 20 सेक्शन 2 के अंडर बताया गया है। तो क्या मेरे को ये क्लॉज नंबर 20 सेक्शन 2 याद करना है? नहीं, ये इतना जरूरी नहीं है आपको याद करना, इस ये सवाल नहीं होगा। सवाल ये हो सकता है कि भाई कंपनी को कैसे डिफाइन किया गया है, तो जैसे कंपनीज एक्ट में डिफाइन किया है। अब कंपनीज एक्ट में क्या लिखा है क्लॉज 20 में कि कंपनी, कोई भी कंपनी क्या होगी जो इनकॉर्पोरेट हुई है, इनकॉर्पोरेट हुई है इंडिया में 2013 के कंपनी एक्ट के मुताबिक, ठीक है। तो इतनी सी बात लिखी दी गई है। तो जो भी कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है इंडिया में according to the companies act, वो वेज कोड की परिभाषा में भी कंपनी है, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें जाना, अगर नहीं भी समझ आया तो छोड़ दो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। उसके बाद एक कॉन्ट्रैक्टर क्या होता है, who is a contractor, contractor को किस तरह से डिफाइन किया गया है? तो कॉन्ट्रैक्टर को डिफाइन किया गया है as someone who undertakes to produce. कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं, उनको आपने जो है मार्क करते हुए चलना है। To produce a given result for the establishment other than a mere supply of goods और आर्टिकल। तो क्या समझते हो यहां पर कि कुछ ना कुछ प्रोडक्शन होनी चाहिए। कॉन्ट्रैक्टर कौन होगा? जो कुछ ना कुछ प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहा है कंपनी के लिए, सिर्फ और सिर्फ सप्लाई नहीं कर रहा। अगर कोई सप्लायर है ये, ठीक है, कि फॉर एग्जाम्पल कोई ट्रेडर है, कोई ट्रेडर है, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ रॉ मटेरियल सप्लाई कर रहा है या एक तरह का कोई गुड या कोई आर्टिकल सप्लाई कर रहा है, तो आप उसको कॉन्ट्रैक्टर की डेफिनेशन में नहीं रखोगे। अगर वो कोई चीज प्रोड्यूस कर रहा है तो ही आप कंपनी के लिए वो कोई चीज प्रोड्यूस कर रहा है तो ही आप उसको कॉन्ट्रैक्टर की डेफिनेशन में रखोगे, ठीक है। जो कॉन्ट्रैक्टर होता है, he supplies the contract labour for any work of the establishment as mere human resource and includes a sub contractor. तो कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्टर और कौन होगा जो कॉन्ट्रैक्ट लेबर प्रोवाइड कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल कंपनी में कोई प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है, उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए कंपनी ने खुद से कोई लेबर जो है अपॉइंट नहीं की हुई, कंपनी ने एक कॉन्ट्रैक्टर को कॉन्ट्रैक्ट दे दिया कि भाई हमने ये प्रोडक्ट बनाना है और ये कॉन्ट्रैक्ट प्रोडक्ट बनाने के लिए लेबर की जो रिक्वायरमेंट है उसका कॉन्ट्रैक्ट हम आपको देते हैं, ठीक है। तो कॉन्ट्रैक्टर क्या कर रहा है, लेबर सप्लाई कर रहा है, ओके, लेबर सप्लाई कर रहा है for producing something for the ultimate employer और the principal employer. Alright, देखो ये टर्म्स डायरेक्टली शायद एग्जाम में ना पूछी जाए, पर कुछ चीजें समझनी इंपॉर्टेंट होती हैं, उससे क्या होता है कंसेप्ट क्लियर होता है और आगे चलकर जब हम चीजें देखेंगे जिससे एमसीक्यूज बनकर निकलेंगे तो वहां पर अंडरस्टैंडिंग और ज्यादा अच्छी हो जाती है।
नेक्स्ट है कि कॉन्ट्रैक्ट लेबर क्या होता है, ठीक है। तो contract labour means a worker who shall be deemed to be employed in or in connection with the work of an establishment when he is hired in or in connection with such work or by or through a contractor with or without the knowledge of the principal employer. ठीक है जी। तो कॉन्ट्रैक्ट लेबर क्या हो गया कि जिसको आपने डीम्ड एम्प्लॉयमेंट है, परमानेंट एम्प्लॉयमेंट नहीं होती है कॉन्ट्रैक्ट लेबर में, डीम्ड एम्प्लॉयमेंट होती है, ठीक है, जो एस्टैब्लिशमेंट के अंदर काम कर रहा है, ठीक है, और इसको किसी कॉन्ट्रैक्टर ने जो है अपॉइंट किया है, ठीक है, या तो थ्रू अ कॉन्ट्रैक्टर ये अपॉइंट हुआ है, क्योंकि, अ, कॉन्ट्रैक्टर्स जो होते हैं वो एज ए मिडल मैन भी एक्ट करते हैं, जहां पर जो एम्प्लॉयर है और एम्प्लॉ-, जो अल्टीमेट वर्कर है, तो कॉन्ट्रैक्टर एक तरह से लिंक होता है दोनों के बीच में, तो ताकि वो आपस में मिल सके और अल्टीमेटली एम्प्लॉयमेंट हो सके क्रिएट, ठीक है। अब अगर कॉन्ट्रैक्टर एम्प्लॉय को हायर कर रहा है ऑन कॉन्ट्रैक्ट लेबर, ठीक है, तो उस केस में जरूरी नहीं है कि जो प्रिंसिपल एम्प्लॉयर है, यानी कि जो धंधे का मालिक है, जो बिजनेस का मालिक है, उसको पता हो कि हाँ भाई ये मेरी एस्टैब्लिशमेंट में काम कर रहा है, ठीक है। प्रिंसिपल एम्प्लॉयर उनको नहीं जानता, प्रिंसिपल एम्प्लॉयर सिर्फ और सिर्फ कॉन्ट्रैक्टर को जानता है, उसका लेना देना कॉन्ट्रैक्टर के साथ है। अल्टीमेटली बाकी की जो डीलिंग करनी है वो कॉन्ट्रैक्टर ने करनी है, ठीक है। और कॉन्ट्रैक्ट लेबर में आपके इंटरस्टेट माइग्रेंट वर्कर्स भी आ जाएंगे, पर कौन नहीं आएगा कॉन्ट्रैक्ट लेबर की डेफिनेशन में? अगर कोई व्यक्ति रेगुलरली एम्प्लॉयड है, अब फॉर एग्जांपल रमेश एक कॉन्ट्रैक्टर है, रमेश एक कॉन्ट्रैक्टर है, रमेश जो है कॉन्ट्रैक्ट लेता है फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउसेस, ठीक है, कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउसेस। अब रमेश कॉन्ट्रैक्ट पे लेबर भेजता है, जब भी उसको कोई घर बनाने का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है तो वहां पर वो अपनी लेबर यूज करता है। अब इसके लिए रमेश ने एक पेंटर है जो पेंट का काम करता है, पेंटर का नाम है अली, ठीक है, अली को परमानेंटली एम्प्लॉय किया हुआ है रमेश ने, ठीक है, रमेश ने परमानेंटली एम्प्लॉय किया हुआ है कि भाई जहां पर भी कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा पेंट का काम अली देखेगा। तो यहां पर एक रेगुलर एम्प्लॉयमेंट होगी, कॉन्ट्रैक्टर के लिए परमानेंट एम्प्लॉय हो गया अली, ठीक है, लेकिन जो अल्टीमेट जिसका घर बनाने जा रहा है उसके लिए तो पेंटर रेगुलर एम्प्लॉय नहीं है, वो तो सिर्फ उससे अपना काम ले रहा है। लेकिन जो रमेश कॉन्ट्रैक्टर है उसके लिए अली एक परमानेंट एम्प्लॉय हो गया। तो अगर कोई व्यक्ति को रेगुलरली, रेगुलर एम्प्लॉयमेंट मिली हुई है by the contractor for any activity of his establishment, ठीक है, रमेश की कंपनी है कंस्ट्रक्शन लिमिटेड करके, उसमें इसको काम मिला हुआ है, एंड साथ ही साथ जो अली है ही इसकी जो एम्प्लॉयमेंट है is governed by mutually accepted standards of conditions of employment, जो बेसिकली एम्प्लॉयमेंट के ऊपर बेसिक कंडीशंस होती हैं वो दोनों रमेश और अली ने एग्री की हुई हैं और वो रेगुलरली एम्प्लॉयड है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट लेबर की डेफिनेशन में नहीं आएगा, अली कॉन्ट्रैक्ट लेबर नहीं होगा, परमानेंट लेबर होगा, ठीक है। उसके अलावा If a person is getting periodical increment in the pay, Ali को हर साल पैसे बढ़ाए जा रहे हैं, उसको सोशल सिक्योरिटी कवरेज भी मिल रहा है, उसको बाकी के वेलफेयर बेनिफिट्स भी मिल रहे हैं अकॉर्डिंग टू द लॉ जो फोर्स में है, तो हम ये नहीं कहेंगे कि अली कॉन्ट्रैक्ट लेबर है, हम कहेंगे कि Ali is a permanently employed person और वो कॉन्ट्रैक्ट लेबर की डेफिनेशन में नहीं आएगा। ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट लेबर की डेफिनेशन समझ में आ गई। कौन नहीं है कॉन्ट्रैक्ट लेबर में वो इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट एमसीक्यू बन सकता है। तो अगर कोई रेगुलरली एम्प्लॉयड है, ठीक है, और अगर किसी की पे में इंक्रीमेंट हो रहा है, सोशल सिक्योरिटी कवरेज मिल रहा है, वेलफेयर बेनिफिट्स मिल रहा है, तब भी हम क्या कह देंगे कि वो कॉन्ट्रैक्ट लेबर की डेफिनेशन में नहीं आएगा, सीधा सीधा एमसीक्यू फॉर्म हो सकता है। ठीक है जी, चलिए आगे इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट। इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट को भी डिफाइन किया है इस आपके कोड ने। ठीक है, तो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट की डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, बस ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एनी डिस्प्यूट और difference between the employee employers and employers, अगर दो एम्प्लॉयर्स के बीच में डिस्प्यूट हो रहा है, या एम्प्लॉयर्स और वर्कर्स के बीच में डिस्प्यूट हो रहा है, या वर्कर्स और वर्कर्स के बीच में डिस्प्यूट हो रहा है, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड इशू के लिए हो, चाहे वो नॉन एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड इशू के लिए हो, या फिर टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट के इशू के लिए हो, या फिर कंडीशंस ऑफ लेबर के इशू के लिए हो, ठीक है, तो हम क्या कहते हैं कि भैया इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट है। ठीक है जी, उसके अलावा एनी डिस्प्यूट और difference between an individual worker and an employer connected with or arising out of discharge, dismissal, retrenchment of termination of such worker। अगर किसी एक वर्कर के बीच में और एम्प्लॉयर के बीच में अगर किसी तरह का डिस्प्यूट हो रहा है because of any reason, like उसको डिस्चार्ज कर दिया उसकी जॉब से, उसको डिसमिस कर दिया, उसको निकाल दिया, उसको टर्मिनेट कर दिया, तब भी हम क्या कहेंगे कि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट है। ठीक है, तो कई बार एग्जामिनर क्वेश्चन फ्रेम कर सकता है कि according to the wage code, वैसे तो वो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन होएगा, पर कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर उसने लिख दिया according to the wage code 2019, ठीक है, तो आपको लगेगा पता नहीं क्या क्वेश्चन आ गया। ठीक है, आपको लगेगा पता नहीं क्या क्वेश्चन आ गया कि भाई wage code 2019 के हिसाब से जो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट है उसमें उसका क्या मीनिंग है। ठीक है, उसमें लिख देगा कि भाई अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर के बीच में डिफरेंस हो रहा है, ठीक है, अगर एम्प्लॉयर वर्कर के बीच में डिफरेंस हो रहा है, फिर ही लिख देगा वर्कर वर्कर के बीच में डिफरेंस हो रहा है, लास्ट में लिख देगा ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, तो वैसे तो आसान सा क्वेश्चन है, क्योंकि हम जब जनरल बुक्स पढ़ते हैं, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट की हम थ्योरी पढ़ते हैं, तब भी हम यही डेफिनेशन देखते हैं, हम कुछ अलग नहीं देखते। wage code ने कुछ अलग से नहीं लिख दिया है, पर हमारे दिमाग में ही आ जाएगा कि यार wage code 2019 लिखा हुआ है क्वेश्चन में, तो पता नहीं क्या पूछ लिया होगा सवाल में। तो ऐसे घबराने का नहीं है, ठीक है, अपना कॉमन सेंस यूज करना है और आंसर कर देना है ऐसे क्वेश्चंस को अगर नहीं भी आता है। ठीक है जी, चलिए अगली डेफिनेशन देखते हैं, वेजेस को किस तरह से डिफाइन किया गया है। So all remuneration whether by way of salaries, allowances और अदरवाइज, जिसको आप मनी की टर्म्स में एक्सप्रेस कर सकते हो वो वेजेस है। ठीक है, और वेजेस क्या क्या इंक्लूड करेंगे?
बेसिक पे इंक्लूड किया जाएगा, डियरनेस अलाउंस इंक्लूड किया जाएगा एंड रिटेनिंग अलाउंस यूज किया जाएगा। इस वीडियो के लिए आपका जो होमवर्क है वो है रिटेनिंग अलाउंस, आपने मुझे बताना है कि क्या होता है कमेंट सेक्शन में, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। अगली वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा रिटे, रिटेनिंग अलाउंस क्या होता है। अभी आपने बताना है, इसको कमेंट करके गूगल करो, ठीक है, थोड़ा सा खुद से समझने की कोशिश करो। चलो अब वेजेस में क्या-क्या नहीं आएगा, वेजेस में क्या-क्या नहीं आएगा ये देखना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि एमसीक्यू डायरेक्ट फॉर्म बन सकता है, ठीक है। तो किसी भी तरह का बोनस, किसी भी तरह का बोनस अगर दिया जा रहा है तो वो आपका वेजेस में नहीं आएगा। स्टेटमेंट पूरी रीड कर लेना, पीडीएफ मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, ठीक है। पूरी स्टेटमेंट मैं रीड नहीं कर रहा हूँ, इजीली इजी है, बस आपने कीवर्ड पकड़ लेना बोनस, ठीक है। अगर बोनस है तो आपने इसको वेजेस में इंक्लूड नहीं करोगे आप, ठीक है। हाउस एकोमोडेशन के लिए अगर कोई खर्चा कंपनी दे रही है, बिजली पानी का कोई खर्चा दे रही है, मेडिकल अटेंडेंस का कोई खर्चा दे रही है या कोई और अमेनिटी दे रही है, ठीक है जी, तो उसको भी आप क्या करोगे, उसको भी आप वेजेस में इंक्लूड नहीं करोगे, ठीक है। जो एम्प्लॉयर का पेंशन में कंट्रीब्यूशन होता है या प्रोविडेंट फंड में एम्प्लॉयर पैसा डालता है ना, कुछ पैसा एम्प्लॉय का जाता है, कुछ पैसा एम्प्लॉयर का जाता है, ठीक है जी। तो जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है वो भी आपका वेजेस में इंक्लूड नहीं होता, वो भी आपका वेजेस में इंक्लूड नहीं होता। देखो डायरेक्ट क्वेश्चन दो तरह से बन सकता है। एक क्वेश्चन वो आपको पूछ लेगा कि जो आपका वेजेस कोड है 2019 का, उसके हिसाब से वेजेस में क्या-क्या ऐड होता है। आपको ती, ये तीन ऑप्शन रहेंगे, नीचे फॉर एग्जांपल चौथा ऑप्शन दे देगा ऑल ऑफ द अबव, ठीक है, या वन टू थ्री वाला भी दे सकता है स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन, या क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि क्या इंक्लूड नहीं होता है, ठीक है। तो ये तीन चीजें इंक्लूड नहीं होती हैं। अभी और भी लिस्ट है वो भी देखते हैं। अगर किसी भी तरह का कन्वेयंस अलाउंस या ट्रैवलिंग अलाउंस दिया जा रहा है एम्प्लॉय को तो वो भी उसकी वेजेस में ऐड नहीं होगा, ठीक है। अगर एम्प्लॉय को कोई पैसा दिया जा रहा है स्पेशल एक्सपेंसेस के लिए, क्योंकि उसका जो नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट है वो डिफिकल्ट है, ठीक है, फॉर एग्जांपल वो डिफिकल्ट टेरेन में काम कर रहा है, पहाड़ी इलाके में काम कर रहा है, तो ऐसे स्पेशल एक्सपेंसेस के लिए उसको जो पैसा दिया जा रहा है वो भी वेजेस में ऐड नहीं होगा। हाउस रेंट का पैसा वेजेस में ऐड नहीं होगा, ठीक है। अगर कोई अवार्ड या सेटलमेंट किया जा रहा है किसी एम्प्लॉय के साथ, कि भाई किसी कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया कि भाई तुमने इस एम्प्लॉय का ये नुकसान किया एम्प्लॉयर ने, फॉर एग्जांपल किसी एम्प्लॉय का हाथ कट गया काम करते हुए और फिर कोर्ट ने कहा कि एम्प्लॉयर को कहा कि आपको इतना पैसा देना है, तो वो उसकी रेम्यूनरेशन में ऐड नहीं होगा, वो उसकी सैलरी में ऐड नहीं होगा। ओवर टाइम करा हुआ जो पैसा है वो भी उसके वेजेस में ऐड नहीं होगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
अगर कोई कमीशन दिया जा रहा है एम्प्लॉय को, कई बार क्या होता है जॉब्स में कि एक तो वेज होती है, एक तो सैलरी होती है कि भाई इतनी सैलरी मिलेगी हर महीने, ठीक है, उसके ऊपर कमीशन होता है कि फॉर एग्जांपल तूने भाई एक लाख रुपए की सेल कर दी अगर, या एक लाख रुपए से ज्यादा की सेल कर दी, तो हम तेरी सेल के ऊपर तुझे एक परसेंट कमीशन देंगे, ठीक है। तो ये जो एक परसेंट कमीशन उसको एक्स्ट्रा मिल रहा है because of achievement of the target, ठीक है, तो उसको हम क्या कहेंगे कि कमीशन मिला, तो ये जो है उसकी वेजेस में ऐड नहीं होगा, ठीक है जी। कोई ग्रेचुइटी अगर पे की जा रही है, अगर एम्प्लॉयमेंट टर्मिनेट कर दी है, या किसी एम्प्लॉय को जब निकाला जाता है तो उसको रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन दिया जाता है, या कोई रिटायरमेंट बेनिफिट उसको दिया जा रहा है, तो ये सब भी उसकी वेजेस में ऐड नहीं होगा। ये सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, यहाँ पर मैंने पूरे पूरे लिखे हुए हैं, पर इतना पूरा पूरा याद करने की जरूरत नहीं होती है। मेन कीवर्ड याद कर लोगे तो वो बहुत होता है, ठीक है, कीवर्ड याद कर लोगे तो वो बहुत होता है, उसमें आपका जो है कवर हो जाता है। ओके, तो ये सारे आपने याद कर लेने हैं बहुत अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन इस पे से एक्सपेक्ट कर सकते हो, वेरी इंपॉर्टेंट भाई। ओके, चलो डेफिनेशन देख ली है, आगे भी देखते रहेंगे डेफिनेशन। अब बात आ जाते हैं सीधा minimum wages पे कि minimum wages से रिलेटेड क्या प्रोविजंस जो है इसमें डाले गए हैं, ठीक है जी। सबसे पहले no employer shall pay to any employee wages less than the minimum rate of wages notified by the appropriate government. General सा पॉइंट है, क्या कह रहा है कि जो मिनिमम रेट ऑफ वेजेस सरकार तय करेगी, कोई भी एम्प्लॉयर उस minimum wages से कम वेज नहीं देगा। तो मिनिमम वेज, wage code का मकसद ही ये है, ठीक है, जनरल पॉइंट है, कुछ अपने को इसमें याद नहीं करना है। इंपॉर्टेंट क्या है कि अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट क्या है, पूरा जब हम कोड पढ़ते हैं जो छपा था, जो ऑफिशियल गैजेट में छपा था, अगर आप उसको पढ़ोगे तो ये अप्रोप्रिएट हर जगह पे लिखा होगा as according to appropriate government, as notified by appropriate government. तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट में क्या आता है वो समझना बड़ा जरूरी हो जाता है, ठीक है। तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट हम क्या कहते हैं, any establishment carried on by और under the authority of central government, ठीक है जी। अगर कोई भी एस्टैब्लिशमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की अथॉरिटी के अंडर है, या फिर railways, mines, oil fields, major ports, air transport services, telecommunication, banking and insurance company और अ कॉर्पोरेशन और अदर अथॉरिटी, ठीक है, तो ये सारी अथॉरिटीज अगर किसी सेंट्रल एक्ट के तहत बनाई गई हैं, किसी पार्लियामेंट के एक्ट के तहत बनाई गई हैं, या ये सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, या ऐसी सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की सब्सिडरी है, ठीक है, जो ऑटोनॉमस बॉडीज भी हो सकती हैं या फिर कंप्लीटली ओन्ड और कंट्रोल्ड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट है, तो हम उसको क्या कहेंगे, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट की डेफिनेशन में रखेंगे। और इसमें क्या इंक्लूड किया जाएगा, including establishment of contractors for the purposes of such establishment, corporation और other authority, central public sector undertakings, subsidiary companies, autonomous bodies, as the case may be the central government. तो सीधी सीधी भाषा में अगर दो शब्दों में आपको मैं कहना चाहूं, जो केंद्र सरकार है यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट अगर कहीं पर भी इन्वॉल्व है, सेंट्रल गवर्नमेंट से, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कोई बनाई गई एजेंसी है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जाने वाली कोई सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है जिसमें जो मेजर शेयर होल्डिंग है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की है, तो उसको हम क्या कह देंगे, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट की डेफिनेशन में आ जाएंगे, ठीक है। और इसके अलावा जो ऊपर ये सारी सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड इस्टेब्लिशमेंट थी, बाकी जो भी इस्टेब्लिशमेंट्स हैं जो स्टेट गवर्नमेंट ने बनाई है उनको भी हम अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट की डेफिनेशन में रख देंगे। तो सीधी सीधी भाषा में केंद्र सरकार की जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे वो पब्लिक सेक्टर एंड, uh, अंडरटेकिंग्स हैं, ठीक है, और या स्टेट गवर्नमेंट की जितनी भी, uh, अंडरटेकिंग्स हैं, वो सारी की सारी अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट की डेफिनेशन में आ जाएगी। इसमें ज्यादा टेंशन लेने वाला कुछ नहीं है, सवाल नहीं बनेगा इसमें से, ठीक है। चलो हाँ जी, चलिए next, the appropriate government shall fix a minimum rate of wages, ठीक है। तो क्या कहता है कि भाई जो भी अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है सेंट्रल या स्टेट लेवल पर, वो minimum rate of wages fix करेगी। अब मिनिमम रेट ऑफ वेजेस किस तरह से फिक्स किया जा सकता है, टाइम ऑफ वर्क, कितनी देर काम किया उसके आधार पर, या पीस वर्क, ठीक है, यूनिट्स के हिसाब से भी जो है का, अ, काम फिक्स किया जा सकता है कि भाई इतनी यूनिट अगर कोई मैन्युफैक्चर कर रहा है तो उसको इतना पैसा मिलेगा, ठीक है। अब वेज कोड क्या कहता है कि जहां पर एम्प्लॉयज जो हैं उनको पीस वर्क के हिसाब से एम्प्लॉय किया गया है, वहां पर जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है वो minimum rate of wages fix कर सकती है ऐसे एम्प्लॉयज के लिए टाइम वर्क बेसिस पर भी, ठीक है। तो क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको यहां पर एग्जाम्पल देता हूं कि कोई एम्प्लॉय है, उसको पीस वेज के ऊपर एक्ट किया गया, ठीक है, पर पीस के हिसाब से उसको जो है एम्प्लॉय कर लिया गया, उसको फॉर एग्जांपल बोल दिया गया कि भाई तेरे को पांच रुपए पर यूनिट मिलेंगे, ठीक है। हैंकी बनाता है ये, हैंडकरचीफ जो आप यूज करते हो, ठीक है, हैंकी सिलता है, पांच रुपए पर यूनिट मिलेगा, एक हैंकी बनाएगा पांच रुपए मिलेंगे, ठीक है। अब सरकार यहां पर वेज कोड क्या कह रहा है कि सरकार ये बोल दे, जो भी अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है सेंट्रल या स्टेट लेवल पर, वो ये बोल दे कि आठ घंटे में कम से कम अगर ये व्यक्ति, फॉर एग्जांपल इस व्यक्ति का नाम है ए, अगर ए आठ घंटे एक दिन में काम कर रहा है तो उसको कम से कम तीन सौ रुपए मिलने चाहिए।
irrespective of the units made by him. ठीक है, अगर आप देखो तीन सौ रुपए के हिसाब से अगर मिनिमम वेज तीन सौ है तो उसको तीन सौ के हिसाब से कम से कम साठ ही हैंकी बनाने पड़ेंगे आठ घंटे में। पर किसी वजह से, क्योंकि रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी नहीं है या फिर किसी भी रीजन की वजह से लाइट नहीं थी, इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, बहुत से मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं। सूर्य जो ए है वो साठ नहीं पचास यूनिट ही बना पाया, ठीक है, तो पचास यूनिट के हिसाब से तो इसके ढाई सौ रुपये बनते हैं, पर सरकार कहती है नहीं, आप इसको कम से कम तीन सौ रुपये तो दोगे ही अगर इसने आठ घंटा काम किया है, ठीक है। उसके बाद अगर फॉर एग्जाम्पल साठ की जगह सूर्य ए ने सत्तर यूनिट बना दिए होते तो सत्तर इंटू पांच हो जाता साढ़े तीन सौ। तो उस केस में एम्प्लॉयर ये नहीं कह सकता कि मैं तो तेरे को तीन सौ ही दूंगा क्योंकि तेरा जो मिनिमम रेट है वो तीन सौ है। उस केस में एम्प्लॉयर को उसको साढ़े तीन सौ देने पड़ेंगे। तो एक तरह से यहां पर जो है एम्प्लॉय को प्रोटेक्शन दे दी गई है। ओके, चलिए उसके बाद जो टाइम की अगर हम बात करते हैं, टाइम वर्क, तो कोड कहता है कि टाइमली वेजेस जो हैं आप फिक्स कर सकते हो, आवरली रेट के हिसाब से भी फिक्स कर सकते हो कि भाई हर घंटे के पैसे, आप पर डे के हिसाब से भी फिक्स कर सकते हो, हर रोज के पैसे, आप महीने के हिसाब से भी फिक्स कर सकते हो, हर महीने के पैसे, ठीक है। तो वो छोड़ दिया गया है एम्प्लॉयर के ऊपर। minimum wages are के भी दिए जाएंगे, दिन के भी दिए जाएंगे, मंथ के भी दिए जाएंगे कि भाई इतना एक घंटे का मिनिमम वेज होना चाहिए, इतना हर रोज का मिनिमम वेज होना चाहिए, इतना हर महीने का मिनिमम वेज होना चाहिए, ठीक है जी। ओके, ऑलराइट। अब मिनिमम वेज फिक्स करने के लिए सरकार जो है, जो भी अप्रोप्रिएट बॉडी है जो मिनिमम रेट फिक्स करेगी, उसको क्या-क्या कंसीडर करना है, ठीक है। सबसे पहले कहा गया है कि स्किल ऑफ द वर्कर को कंसीडर करना है कि क्या वर्कर अनस्किल्ड कैटेगरी का है, स्किल्ड कैटेगरी का है, सेमी स्किल्ड कैटेगरी का है या हाईली स्किल्ड कैटेगरी का है। तो according to the skill of the worker जो है मिनिमम वेज फिक्स किया जाएगा। ऐसा तो नहीं है ना कि आप एक इंजीनियर, एक इंजीनियर और एक कारपेंटर, एक इंजीनियर और कारपेंटर का आप मिनिमम वेज सेम तो नहीं फिक्स कर सकते, लफड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो स्किल के हिसाब से होगा। दूसरा ज्योग्राफिकल एरिया, कि वो किस एरिया में रह रहा है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल आप मिनिमम वेज एक मुंबई के वर्कर का, एक मुंबई के वर्कर का मिनिमम वेज और एक पंचकुला, हरियाणा में जगह है पंचकुला, ठीक है, मुंबई और पंचकुला छोटी सी सिटी है पंचकुला, पॉपुलेशन भी बहुत ज्यादा नहीं है, ठीक है, खर्चे इतने ज्यादा नहीं है, ट्रैवलिंग का इतना खर्चा नहीं है। तो अगर आप कह दो कि भाई मुंबई के वर्कर का भी मिनिमम वेज सौ रुपया है और पंचकुला के वर्कर का भी मिनिमम वेज सौ रुपया है, तो वो तो जो है नाइंसाफी हो जाएगी, क्योंकि मुंबई में खर्चे ज्यादा है, पंचकुला में खर्चे कम है।
लिविंग एक्सपेंस मुंबई में ज्यादा है, हाउस रेंट मुंबई में ज्यादा है, पंचकुला में कम है, पेट्रोल के रेट मुंबई में ज्यादा है, पंचकुला में कम है, ठीक है। तो ज्योग्राफिकल एरिया भी आपको देखना है कि किस ज्योग्राफिकल एरिया में वो रहता है, ठीक है। तो सबसे पहले स्किल देखना है, उसके बाद ज्योग्राफिकल एरिया देखना है, ठीक है जी। उसके अलावा जो कुछ कैटेगरी ऑफ वर्कर्स हैं उनकी जो वर्किंग कंडीशंस हैं वो हार्श हो सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई वर्कर है वो कोल माइन के अंदर काम कर रहा है, जमीन के नीचे, जहां बहुत ज्यादा टेम्परेचर होता है, बहुत ज्यादा हीट होती है, तो ऐसे वर्कर्स क्योंकि बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन में काम कर रहे हैं, वहां पर भी इस चीज को भी कंसिडरेशन में आप लोगे, इस चीज को भी कंसिडरेशन में आप लोगे। अगर वो डिफिकल्ट टेरेन, डिफिकल्ट कंडीशंस में काम कर रहे हैं तो वो भी उनकी वेजेस में रिफ्लेक्ट करना चाहिए। तो ये एक तरह से तीन कंडीशंस हैं आपकी टोटल, ठीक है, तीन कंडीशंस हैं। पहला स्किल हो गया, दूसरा ज्योग्राफिकल एरिया हो गया, तीसरा वर्क टाइप ऑफ वर्क हो गया, ठीक है, डिफिकल्टी ऑफ वर्क हो गया, आप इसको कह सकते हो। डायरेक्ट क्वेश्चन फॉर्म हो सकता है इसमें भी, इंपॉर्टेंट है। चलिए ओके, अब वेज कोड क्या कहता है? अगर सरकार वेज को, जो मिनिमम वेज है, जो मिनिमम रेट है, उसको फिक्स करती है या उसको रिवाइज करती है, आने वाले समय में उसको रिवाइज करती है, तो उस, उस मिनिमम वेज में जो मिनिमम रेट ऑफ वेज है, फॉर एग्जांपल अगर सौ रुपए मिनिमम रेट है एक दिन का, तो इस सौ रुपए में सरकार को क्या-क्या ऐड करना है, क्या-क्या होना चाहिए। सबसे पहले एक बेसिक रेट ऑफ वेज, कि भाई फॉर एग्जांपल हमने बोल दिया पचास रुपए तो बेसिक रेट है, उसके ऊपर आपने अलाउंस ऐड करना है, उसके ऊपर आपने अलाउंस ऐड करना है considering the cost of living index, cost of living index कि भाई डेली का खाने का खर्चा कितना है या रहने का खर्चा कितना है, उसको वो, वो सारे मायनों को मिला करके हम कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स एक बना देते हैं। तो बेसिक रेट हो गया कि पचास बेसिक रेट है, उसके ऊपर कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स जो ज्योग्राफिकल एरिया से एरिया वेरी करेगा, जैसे पीछे देखा, ठीक है, वो आपने ऐड कर देना। अब बेसिक रेट ऑफ वेजेस, उसके अलावा अब basic rate of wages with और without the cost of living allowance, ये भी आपको सेट करना है। एक तो आपने विद अलाउंस कर दिया, एक विद और विदाउट अलाउंस भी आपको निकाल करके लेकर के आना है, ठीक है। इसमें, इस बेसिक रेट में आपने एक कैश वैल्यू ऑफ कंसेशन डालना है, जो एसेंशियल कमोडिटीज हैं, जैसे रोटी, कपड़ा, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, एसेंशियल कमोडिटीज। इनके ऊपर जो खर्चा होना है उसको आपने बेसिक रेट में ऐड करना है, ठीक है, कॉस्ट ऑफ लिविंग अलाउंस आप इसमें ऐड कर सकते हो या नहीं भी ऐड कर सकते दूसरे पॉइंट में, लेकिन आपको ये cash value of concessions add करना है। और थर्ड आपने एक ऑल इंक्लूसिव रेट निकालना है। पहला था basic rate plus cost of living, दूसरे में आपको कह दिया कि basic rate without cost of living और कैश वैल्यू ऑफ कंसेशन डाल दो। तीसरा कह रहा है कि बेसिक रेट भी आप डालोगे, कॉस्ट ऑफ लिविंग अलाउंस भी डालोगे और कैश वैल्यू ऑफ कंसेशन भी डालोगे, तीनों को मिलाकर के आप एक मिनिमम वेज रेट बनाओगे। ठीक है, तो यहां से आपका मिनिमम वेज रेट जो है सरकार बनाएगी इन चीजों को ध्यान में रखते हुए। तो अगर आपसे सवाल पूछ लिया जाए कि भाई अगर मिनिमम वेज जो है सरकार जो सेट करेगी वेज कोड के हिसाब से उसमें क्या-क्या होएगा, आपको एक ऑप्शन दे देगा कि भाई बेसिक रेट होएगा, उसमें आपको दूसरा ऑप्शन दे देगा कॉस्ट ऑफ लिविंग अलाउंस होएगा, तीसरा आपको दे देगा वैल्यू ऑफ कंसेशन होएगा, ऑप्शन डी दे देगा ऑल ऑफ द अबव होएगा, तो आंसर ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। आसान सा क्वेश्चन बनेगा। ठीक है जी, चलिए, in fixing minimum rates of wages for the first time और in revising minimum rate of wages under this code, the appropriate government shall either appoint as many committees as it considers necessary. तो सीधी सीधी बात बोली गई है कि जब भी आपने मिनिमम रेट जो है फिक्स करना है, ठीक है, मिनिमम रेट जब आप फिक्स करोगे या जब आप उसको रिवाइज करोगे तो आपको सरकार को अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन चाहिए और उस इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए कमिटी बनानी पड़ेगी। ठीक है, अब कमिटी अलग-अलग चीजों के लिए बनाई जा सकती है, तो जितनी भी कमिटीज बनेंगी उनका, उनमें अपॉइंटमेंट क्या होगी, कौन-कौन लोग होंगे, वो इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है। तो अगर मिनिमम रेट रिवाइज करना है, कमिटी बनेगी, कमिटी में कौन-कौन होगा बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले इंप्लॉयर्स के रिप्रेजेंटेटिव होंगे, ठीक है, उसके बाद इंप्लॉइज के रिप्रेजेंटेटिव होंगे। अब इंप्लॉइज के रिप्रेजेंटेटिव में क्या बोलता है ये कि इंप्लॉइज के रिप्रेजेंटेटिव भी उतने ही होने चाहिए कमिटी में जितने इंप्लॉयर के रिप्रेजेंटेटिव। फॉर एग्जाम्पल अगर पाँच इंप्लॉयर के रिप्रेजेंटेटिव हैं, पाँच रिप्रेजेंटेटिव इंप्लॉयर के हैं, तो पाँच ही रिप्रेजेंटेटिव इंप्लॉय के भी होने चाहिए, तभी वो कमिटी जो है उसको मान्य माना जाएगा, नहीं तो नहीं माना जाएगा। तीसरा, इंडिपेंडेंट पर्सन। अभी इंप्लॉयर आ गए, इंप्लॉय आ गए, उसके बाद इंडिपेंडेंट हो गए, जो ना इंप्लॉयर है ना इंप्लॉय है। तो ये जो इंडिपेंडेंट पर्सन है ये वन थर्ड से ज्यादा नहीं होने चाहिए of the total members of the committee, one third से ज्यादा नहीं होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल टोटल कमिटी की स्ट्रेंथ है फिफ्टीन, अब फिफ्टीन का वन थर्ड कितना हो गया, आप मैथ्स जानते हो, फिफ्टीन का वन थर्ड हो गया फाइव, ठीक है, यानी कि अब इस फिफ्टीन के वन थर्ड में पाँच एम्प्लॉयर, पाँच एम्प्लॉय और पाँच इंडिपेंडेंट हो गए, ठीक है, वन थर्ड से ज्यादा नहीं होने चाहिए। चलिए, the appropriate government shall review. अब ये कमेटी अपनी जो रिपोर्ट वगैरह देगी, जो भी अपनी फाइंडिंग्स देगी, वो फिर सरकार कंसीडर करेगी। उसके बाद क्या कहा जा रहा है, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट शॉल रिव्यू और revise minimum rate of wages ordinarily at an interval not exceeding five years. तो सरकार क्या, ये कोड क्या कह रहा है कि सरकार को हर पांच साल में जो मिनिमम रेट है उसको रिवाइज करना है, ठीक है, फॉर एग्जांपल 2020 में सरकार ने कह दिया कि ये मिनिमम रेट हैं, तो minimum wage code क्या कह रहा है कि 2024-2025 में आपको इसको दोबारा से रिवाइज करना पड़ेगा, 5 साल में के बाद आपको रिवाइज करना पड़ेगा अगले 5 साल के लिए। डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि भाई according to the wage code the minimum wages have to be revised at an interval not exceeding how many years, 3 years, 4 years, 5 years, 10 years, answer हो जाएगा 5 इयर्स। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कमिटी वाला अपॉइंट, कमिटी में मेंबर्स वाला भी और आपका रिवीजन वाला भी। नेक्स्ट जो मिनिमम वेज में प्रोविजन है that is related to the power of central government to fix floor wage. Okay, तो फ्लोर वेज बेसिक क्या हो गया, देखो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट में तो सेंट्रल गवर्नमेंट भी आ गई और स्टेट गवर्नमेंट भी आ गई। अब सेंट्रल गवर्नमेंट को एक अथॉरिटी दी, दी गई है कि वो फ्लोर वेज जो है वो फिक्स कर सकती है। ठीक है, फ्लोर वेज हो गया कि भाई सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कह दिया कि किसी भी काम के लिए 100 रुपए से कम नहीं देने, मैं सिर्फ एक एग्जांपल ले रहा हूं। तो ये फ्लोर वेज हो गया कि आगे चल करके जो बाकी की अथॉरिटीज हैं जो वो वेज फिक्स करेंगी, जो अपना मिनिमम रेट फिक्स करेंगी, फॉर एग्जाम्पल कोई सेंट्रल पब्लिक एंटरप्राइज है, ठीक है, या कोई स्टेट एंटरप्राइज है, जब वो अपना मिनिमम रेट फिक्स करेगी तो उसको ध्यान में रखना है कि इस फ्लोर वेज से जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने फिक्स किया है 100 रुपया, इससे कम नहीं हो सकता इनका मिनिमम वेज। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हरियाणा की सरकार आज को अगर मिनिमम वेज फिक्स करना चाहती है तो वो 100 रुपए से कम नहीं कर सकती, क्योंकि केंद्र सरकार ने कह दिया कि फ्लोर वेज जो है 100 रुपए है। तो फ्लोर वेज सेट करने की पावर किसके पास है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। तो इसमें क्या बोल दिया गया कि मिनिमम रेट ऑफ वेजेस जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट फिक्स करेगी shall not be less than the floor wage, जैसे कि मैंने आपको समझाया। और अगर उससे कम है, फॉर एग्जांपल हरियाणा में 80 रुपए थे और आज सेंट्रल गवर्नमेंट ने फ्लोर वेज कर दिया 100 रुपए, तो हरियाणा सरकार को इसको 100 रुपए पे लेके आना पड़ेगा, हरियाणा सरकार को इस पे इसको 100 रुपए पे लेके आना पड़ेगा। दूसरी तरफ अगर फॉर एग्जाम्पल हरियाणा में आज है 120 रुपए, ठीक है, और कल सरकार ने कह दिया कि मिनिमम जो फ्लोर वेज है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने कह दिया फ्लोर वेज है 100 रुपए, तो ये कोड क्या कह रहा है कि अब हरियाणा सरकार ये नहीं कर सकती कि चलो केंद्र सरकार कह रही है कि फ्लोर वेज 100 है तो हम 120 से कम करके 100 कर देते हैं, नहीं, वो कम नहीं कर सकते। ठीक है, शॉल not reduce, इसमें सीधा सीधा लिखा गया है, अगर पहले 120 था, हमने 100 बोल दिया, केंद्र सरकार ने 100 बोल दिया, तब भी आप इसको 120 से 100 रुपए पे नहीं लेके आ सकते ना, वो गलत चीटिंग है कि भाई उन्होंने 100 कर दिया तो वो तो नुकसान हो जाएगा ना वर्कर्स का। ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन है। और सेंट्रल गवर्नमेंट ये फ्लोर वेज फिक्स करने से पहले एडवाइस लेगी सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड की। सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड के बारे में भी पढ़ेंगे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, चिंता मत करो, ठीक है, चलो ओके।
ऑलराइट, नाउ जहां पर भी ये minimum rate of wage fix होगा वहां पर सरकार और क्या प्रोविजंस दे सकती है? सरकार फिक्स कर सकती है number of hours of work, ठीक है, कि भाई एक दिन में एक वर्कर कितने आवर्स ऑफ वर्क जो है काम करेगा, और इस वर्किंग आवर्स में सरकार इंटरवल भी बताएगी। फॉर एग्जाम्पल सरकार ने कह दिया कि भाई 9 आवर्स जो हैं ये नंबर ऑफ आवर्स होने चाहिए फिक्स, कि भाई जिसकी आपकी मिनिमम वेज 200 रुपये है उसको 9 घंटे आपने काम कराना है और इस 9 घंटे में आपने 1 घंटे का उसको लंच ब्रेक देना है, सरकार बताएगी कोड के हिसाब से, ठीक है। सरकार जो है मिनिमम वेज रेट फिक्स करते हुए ये भी बता सकती है कि आपको हफ्ते में उसको एक छुट्टी देनी है, डे ऑफ रेस्ट देना है, ठीक है। सरकार ये भी बोल सकती है, minimum wage code में लिखा है कि जो उसका डे ऑफ ब्रेक होगा उसको वो पेड डे होगा। फॉर एग्जाम्पल संडे की छुट्टी है तो ऐसा नहीं है कि आप संडे को उसके पैसे काट लोगे, संडे उसका जो है पेड होगा और जो संडे जो पेड है वो ओवर टाइम रेट पे उसको पैसा मिलेगा। ओवर टाइम रेट के बारे में भी अभी हम प्रोविजन देखेंगे इसी वीडियो में आगे चल करके। ओवर टाइम रेट का क्या लिखा है इन्होंने कि अगर फॉर एग्जाम्पल एक वर्कर को 100 रुपया मिलता है रोज, मंडे टू सैटरडे जो उसका वर्किंग है उसको 100 रुपया मिलता है रोज, तो ओवर टाइम रेट जो है वो डबल होगा, यानी कि ओवर टाइम रेट कितना होगा संडे 200 रुपए, ठीक है। तो संडे को यानी छुट्टी वाले दिन उसको कितने मिलने चाहिए, 200 रुपए मिलने चाहिए, डबल पैसे मिलेंगे, ठीक है जी। ये देखो over time rate of wages should be double the normal rate of wages, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन है जो minimum wages में प्रोवाइड किया गया है। ओके चलिए, तो ठीक है गाइस, यहाँ पर हमने minimum wages वाला जो चैप्टर है आपके वेज कोड में उसको जो है कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट पार्ट में हम जो है आगे और प्रोविजंस देखेंगे आपके वेज कोड के, ठीक है। दोबारा से एक चीज रिपीट कर रहा हूं, ये एक्सपेक्ट करके मत चलना कि पूरा wage code A to Z हम करेंगे, जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो ही करेंगे सिर्फ। वैसे तो ऑलमोस्ट 80% आपका वो कोड हो जाएगा, जो 20% है वो टेक्निकलिटीज होती हैं, वो आपके एग्जाम में नहीं पूछी जाती हैं, इसीलिए उनको छोड़ा जाता है, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है, अच्छी लगे वीडियो तो भी कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है, ठीक है। और शेयर जरूर करना है वीडियो को, इंस्पिरेशनल रहेगा मेरे लिए थोड़ा वो। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये है कि शायद ऐसा हो कि पीपीटी जो पीडीएफ आपको मिलेगा उससे आपको सब कुछ ना समझ आए, इंपॉर्टेंट है ये वीडियो आपके लिए देखना, ठीक है, क्योंकि वीडियो में थोड़ा सा मैंने कोशिश करता हूँ कि अपनी तरफ से आपको ईजियर वे में समझा सकूँ, क्योंकि लॉ का जो टेक्स्ट होता है वो पढ़ के समझना कई बार मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो वीडियो पूरा देखना है, वैसे तो अगर आप यहाँ तक पहुंच गए हैं तो पूरा ही देखा होगा। चलिए मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक all the best and bye bye.